आज मैं बताऊँगी करेला खाने के फ़ायदे के बारे में कि करेला का सेवन करने से क्या क्या हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। Welcome back to my YouTube channel. अगर जो आप सभी को दिए हुए टिप्स से हेल्प होता है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर जो चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी कोई न्यू टिप्स की वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाएगा। तो आइए जानते हैं करेले के सेवन के हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। करेले का स्वाद काफ़ी कड़वा होता है, लेकिन यह सब्ज़ी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। आयुर्वेद में इसका इस्तेमाल सदियों से दवा के रूप में किया जाता है। करेले का जूस पीने से वज़न कम होने में मदद मिलती है। करेले का नाम सुनते ही कड़वाहट के कारण लोगों का मुंह बन जाता है। खाने में कड़वी यह सब्ज़ी बहुत ही कम लोगों को पसंद आती है, लेकिन करेले कई गुणों के धनी होता है। इसमें iron, vitamin C, zinc, potassium और पोषक पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। यह सब्जी शुगर के मरीजों के लिए किसी दवा से कम नहीं है। करेला खाने के कई लाभ हैं। यह शरीर को कई बीमारियों से बचाने में अहम भूमिका निभाते हैं। करेले का जो पहला फ़ायदा है वो है शुगर के मरीजों के लिए सबसे रामबाण सब्जी है यह। करेले में औषधीय गुण पाने पाए जाते हैं। जिन लोगों को डायबिटीज़ की समस्या है उनके लिए करेला किसी वरदान से कम नहीं है। यह एक प्राकृतिक रूप में रक्त शर्करा के स्तर को कम करने में मदद करता है। जो दूसरा फ़ायदा है वह है ब्लड शुगर को नियंत्रित करना। ब्लड शुगर का स्तर सामान्य करने के लिए आप अपनी डाइट में करेले का जूस शामिल कर सकते हैं। उबला हुआ करेला भी खा सकते हैं। इसमें फाइबर की मात्रा अधिक होती है और कैलोरी कम होता है, जिससे आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है और पाचन भी बेहतर रहता है। जो तीसरा फ़ायदा है वो है दिल को स्वस्थ रखता है। करेले में पोटेशियम अधिक मात्रा में पाया जाता है। यह शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, जिसमें दिल से जुड़ी बीमारियों का खतरा कम होता है। इसके अलावा इसमें मौजूद पोटेशियम हाई ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करने में मदद करता है। करेले का जो चौथा फ़ायदा है वह वह है कि पाचन को दुरुस्त करता है। आयुर्वेद में करेले का उपयोग पाचन संबंधी समस्या को कम करने के लिए औषधि के रूप में किया जाता है। यह आंत के स्वास्थ्य को भी बढ़ावा देता है। करेले का जो पांचवा फ़ायदा है, इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है। करेले में विटामिन सी पाया जाता है जो इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, जिससे आप कई तरह के संक्रमण से बच सकते हैं। करेले का जो छठा फ़ायदा है वो है आँखों के लिए फ़ायदेमंद होता है। करेला विटामिन ए का समृद्ध स्रोत है जो आँखों को स्वस्थ रखने में मदद करता है।
करेले के सेवन का जो सातवां फ़ायदा है, वह है ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है। डायबिटीज़ यानी हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों को डॉक्टर हमेशा करेले का सेवन करने की सलाह देते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि इसे खाने से ब्लड शुगर के लेवल को नीचे लाने में मदद मिलती है। करेला न सिर्फ़ शुगर को कंट्रोल करता है, बल्कि आपके एनर्जी के लेवल को भी बढ़ाता है। करेले का जो सातवां फ़ायदा है, वो डाइजेशन में सुधार करता है। करेले में फाइबर अच्छी मात्रा में पाई जाती है। यह वजह है कि इसे खाने से डाइजेशन को हेल्दी बनाए रखने में हेल्प मिलती है। फाइबर को भरपूर खाद्य पदार्थ का सेवन करने से मल त्याग करने में आसानी होती है, यानी आपको कब्ज की, की समस्या से परेशानी नहीं होती है। जो आठवां फ़ायदा है वह है लीवर को हेल्दी रखने में मदद करता है। कहा जाता है कि करेला लीवर को हेल्दी बनाए रखने में भी मदद करता है। लीवर के कार्य को बेहतर बनाने और इसके डिटॉक्सिफिकेशन प्रोसेस का सपोर्ट करने में भी हेल्प करता है, जिससे शरीर की सफ़ाई को बढ़ावा मिलता है। करेले के सेवन का जो नवा फ़ायदा है, वो है डिटॉक्सिफिकेशन, एंटीऑक्सीडेंट्स और बायोटिक कंपाउंड को भी मौजूदगी की वजह से करेला शरीर को डिटॉक्सिफाई करने का भी काम करता है। यह कंपाउंड हार्मफुल फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुकसान को कम करते हैं और शरीर को डिटॉक्सिफाई करते हैं। जो दसवां फ़ायदा है वह है कि करेला वज़न को कंट्रोल करता है। करेले को अपनी डेली डाइट में शामिल करने से वज़न को घटाने में भी मदद मिलती है। अगर आप अपना वज़न घटाने की कोशिश में जुड़े हुए हैं तो आप रोज़ाना करेले का सेवन करने की आदत डाल सकते हैं। करेले के सेवन का जो एक इलेवन फ़ायदा है वो है मजबूत इम्यून सिस्टम को बनाए रखता है। करेले में कुछ ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स और पोषक तत्व पाए जाते हैं जो इम्यून सिस्टम को मज़बूत बनाने का काम करते हैं। इससे शरीर अलग अलग संक्रमणों और बीमारियों से आराम से लड़ पाता है। तो ये थी करेले के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। तो I hope कि ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगी और आप सभी भी ज़रूर फॉलो करेंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ कुछ और न्यू टिप्स के साथ।